स्पेन का Cádiz प्रांत इन दिनों भारी बारिश की मार झेल रहा है, जहां आपातकालीन सेवाओं को एक्टिव कर दिया गया है। देखते हैं एक मिनट में पूरी खबर।
स्पेन के Cádiz प्रांत में मौजूद कोनिल डेला फ्रोंतेरा शहर में भारी बारिश के चलते भयंकर बाढ़ आ गई है। लगातार हो रही मूसलधार बारिश ने शहर के जनजीवन को बुरी तरह से प्रभावित कर दिया है। बाढ़ की वजह से सड़कों पर पानी भर गया है, यातायात भी पूरी तरह से ठप हो गया है। इस बाढ़ ने शहर की बुनियादी सेवाओं को हिलाकर रख दिया है, जिससे लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। प्रभावित इलाकों में जल स्तर खतरनाक रूप से बढ़ गया है, जिसकी वजह से घरों और दुकानों में पानी घुस गया है। प्रशासन ने आपातकालीन सेवाओं को एक्टिव कर दिया है। साथ ही राहत के काम के लिए बचाव दलों को सक्रिय कर दिया गया है। सैकड़ों लोग अपने घरों को छोड़ने के लिए मजबूर हो गए हैं और सुरक्षित स्थानों पर शरण लेने लगे हैं। प्रभावित लोगों की मदद के लिए सरकार ने जरूरी संसाधन मुहैया कराने की घोषणा की है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में और ज्यादा बारिश की आशंका जताई है, जिससे हालात और गंभीर हो सकते हैं। प्रशासन ने स्थानीय निवासियों से सतर्क रहने और जरूरी सावधानियों का पालन करने की अपील की है।
कोलंबिया के ऐतिहासिक शहर में खतरनाक हवाएं चली, जिसकी वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया।
एक मिनट में आपको पूरी खबर दिखाते हैं।
कोलंबिया के ऐतिहासिक शहर विला डे लेवा में तेज हवाओं ने कहर बरपाया है। स्थानीय प्रशासन के मुताबिक कुछ घंटों तक जारी तेज हवाओं ने शहर के कई हिस्सों को बुरी तरह प्रभावित किया है, जिससे लोगों के जनजीवन पर भारी असर पड़ा है। इस तस्वीर में साफ देखा जा सकता है कि इस ग्राउंड में कैसे तेज हवाओं ने इन लोगों को खौफ में ला दिया है। इस ग्राउंड में कलाकारों की प्रदर्शनी लगी हुई थी। कैसे तेज हवाओं ने पूरे प्रदर्शनी स्थल को तबाह करके रख दिया है। इतना ही नहीं, शहर की प्रमुख सड़कों और गलियों में पेड़ गिरने की भी खबरें आई हैं, जिससे ट्रैफिक बाधित हो गया है। कुछ घरों और दुकानों की छतों को भी भारी नुकसान पहुंचा है। नागरिकों को सतर्क रहने के निर्देश दिए गए हैं। प्रशासन ने आपातकालीन सेवाओं को तैनात किया है ताकि तुरंत मदद पहुंचाई जा सके। स्थानीय मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ घंटों में हवाओं की गति कम होने की उम्मीद है, लेकिन फिर भी नागरिकों को घरों के अंदर रहने और सुरक्षित स्थानों पर शरण लेने की सलाह दी गई है। इस क्षेत्र में अचानक आने वाली तेज हवाओं की वजह से किसान और कारोबारियों को भी भारी नुकसान हुआ है।
Zee News.